हेलो गाइज वेल्कम तो अन्यदर वीडियो प्स्टाउक मार्केट फिंसी एल प्रोडक्ट्स इंडिया लिमिटेट की ओर से मार्च कॉर्टर के फिनांशल रिजल्स पेस हो चुक है आज केस वीडियो में अनल्सिस करेंगे चलिए फिंस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो मैं इसका स्केंट नहीं लिया वीडियो बनाई हूं और यहां पर अगर आपको थोला सा मैनेज कर लेना होगा तो चलिए हम लोग इसके रिजल्स पे चलते हैं लाक्स में नमबर्स दिए गए इंकम के अगर बात करें तो फाइफ हंदेट ट्वैंटी टू करोड का इंकम है एक्सपेंसेस है 427 करोल का पिछले क्वार्ण 465 करोड था और मार्च 22 क्वार्ण 311 करोल का एक्सपेंस हुआ था यहां पकाईज कंपनी एक्सपेंसेस भी डाउन हुआ है जिसके वेसे कंपनी पॉफिट बहुत ही शांदार तेजी आई है जो कि इस बार का पॉफिट निक करोल का पिछले को क्वार्ण 4-56 करोल का करोल का पॉफिट सेंपने को मिला है दोनों में करोली को देखने को अगर हम लोग बात करें यहाँ पे stand-alone results का, तो number lakhs में है, income में 319 करोड का, पिछले quarter में 387 करोड था, और March 22 quarter 251 करोड का income था, income quarter on quarter में down है, year on year में तेजी देखने को मिल रहा है, expenses 268 करोड का, पिछले quarter में 322 करोड था, March 22 quarter में 171 करोड का expense हुआ था, यहाँ पे expenses quarter on quarter में down है year on year में तेजी देखने को मिल रहा है, जिसके बाद अगर हम यहाँ पे net profit की बात करें, तो net profit में गिरावट आई है, 42.8 करोड का, पिछले quarter में 67 करोड था, March 22 quarter में 65 करोड का net profit था, quarter on quarter में गिरावट है, year on year में भी fall देखने को मिल रहा है, क्यों कम्पनी का expenses बहुत जादा है, लिकिन year on year में, year profit गिरावट देखने को मिला, और stand-alone में भी यहाँ पे इंकम में गिरावट है, तो overall यहाँ पे कमपनी average result पेच है, तो हम लग वीडियो कहीं परेंट करता है, अगर कोई आउट कमेंट बॉक्स से मिलते हैं, एक प्रूड रूम टिल दिन बाबाई